कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। और क्या हाल चल रहे हैं क्रिप्टो के, बिटकॉइन के? बात करेंगे मार्केट की, लेकिन उससे पहले आप सभी को वेरी गुड मॉर्निंग। और बिटकॉइन के प्राइस में ज़्यादा कोई मूवमेंट नहीं है, जो लेवल नीचे आए हैं अगर आप देखोगे अट्ठाईस हज़ार छः सौ तक के हाई लगा दिए थे और लेवल वापस नीचे आए हैं कहाँ तक अगर हम देखें तो सत्ताईस हज़ार, ये जो लो लेवल अगर आप देखोगे यहाँ पे सत्ताईस हज़ार एक सौ साठ तक भी लेवल गए हैं। तो अभी सत्ताईस हज़ार तीन सौ चार सौ के करीब बिटकॉइन का प्राइस चल रहा है, ठीक है। और कहाँ से अच्छा खासा डंप है, बारह सौ डॉलर का, तकरीबन तकरीबन बारह सौ पंद्रह सौ डॉलर का डंप आया अगर हम ये लो लेवल्स देखें, ठीक है। और इस डंप का रीज़न है क्योंकि मार्केट ने पहले जो दो दिन निकाले थे ना, यहाँ भी मार्केट, यहाँ पे भी शॉर्ट्स की पोजीशन लग रही थी, ठीक है। इन लेवल्स पे भी बिटकॉइन और पंप हो गया, तो क्या हो गई, वो शॉर्ट्स की पोजीशन हो गई लिक्विडेट। अब यहाँ पे भी शॉर्ट्स की लगी, बिटकॉइन और पंप हो गया, ठीक है। तो एट the end जब यहाँ पे लॉन्ग्स की पोजीशन लगना शुरू हुई मिलियंस ऑफ डॉलर की, तो बिटकॉइन यहाँ पे आप देख रहे हो मूवमेंट, और अच्छे खासे मिलियंस ऑफ डॉलर गए हैं लॉन्ग्स वालों के। आप देख ही रहे हो कल का चार्ट अगर आपने देखा हो तो लॉन्ग्स वालों की अच्छी खासी बैंड क्रिप्टो ने, बिटकॉइन ने बजाई है। तो अभी जो लेवल है सत्ताईस हज़ार तीन सौ चार सौ पे है, लेकिन घबराने की ज़रूरत नहीं है, शॉर्ट टर्म टेम्परेरी लेवल्स हैं, ठीक है। जल्दी हम वापस आपको ऊपर जाते हुए दिख सकते हैं। थोड़ा सा वेट करेंगे बारह तारीख का भी, क्योंकि बारह को आने वाला है सीपीआई डेटा, ठीक है, तो उससे पहले गेम हो सकता है। तो सबसे पहले बात करेंगे Ripple की। Ripple attain Singapore licence to offer digital payment token service. The Asia Pacific branch of Ripple Lab has received a major payment institution license from the Monetary Authority of Singapore. तो एक अच्छा मेजर पेमेंट लाइसेंस यहाँ पे मिला है Ripple को, कहाँ पे? सिंगापुर के अंदर, to offer digital payment token services. और ये एक बहुत बड़ी और अच्छी न्यूज़ है। थोड़ा XRP में मूवमेंट भी दिख रहा है हमको, ठीक है, आ, और काफ़ी टाइम से नीचे आया XRP, तो जल्दी हमको थोड़े से लेवल अप जाते हुए दिख सकते हैं इस महीने। तो बिल्कुल नेक्स्ट अपडेट भी Ripple को लेके यार बहुत बड़ी अपडेट है। एक तो लाइसेंस मिल गया सिंगापुर में, और एक जो मोशन फाइल किया था, जो लॉ सूट के ऊपर विक्ट्री मिली थी Ripple को आ, जुलाई मंथ के अंदर, और 100% प्राइस बढ़ गया था XRP का। तो अब क्या हुआ है, जज deny US SEC motion to file appeal in XRP lawsuit. तो जज ने यहाँ पे यूएस SEC का जो मोशन है वो ही डिनाई कर दिया, मतलब SEC की एक बार और यहाँ पे हार होती हुई दिख रही है। In the XRP lawsuit the जज denied the US Security and Exchange Commission motion to file An interlocutory appeal. ये एक बहुत बड़ी बात है कि इसको ही डिनाई कर दिया गया और ये बहुत बड़ी बात है। एसईसी को करारा जवाब कोर्ट से ही मिल रहा है, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी विक्ट्री हो चुकी है, लेकिन एक्सआरपी ने यहाँ, एसईसी ने यहाँ पे फिर से कोर्ट में घसीटने की तैयारी की Ripple को, ठीक है, तो उसका जवाब भी यहाँ पे इस टाइम पे मिलता हुआ, और ये बहुत बड़ी न्यूज़ है फिर से Ripple के लिए। नेक्स्ट अपडेट है whale movement accumulation mode activated for three altcoin in October. तो कौन से हैं वो तीन ऑल्ट कॉइन जिनके लिए एक्यूमुलेशन मोड यहाँ पे वेल्स का स्टार्ट हुआ है? तो बिल्कुल पहला जो कॉइन है वो है बिटकॉइन कैश। बीसीएच की अगर हम बात कर लें, दो महीने पहले आपको पता है कितनी ज़बरदस्त रैली आई थी बीसीएच के अंदर, बिटकॉइन कैश के अंदर। और ऐसी वेल्स जो होल्ड करती हैं एक लाख से लेके one million BCH have been the biggest supporter of the recent rally. जो रैली आई थी अभी दो महीने पहले, और यही वेल्स हैं। Whales bought a total one lakh fifty thousand B C H coin between September twenty one to लेके अक्टूबर थ्री। मतलब ये दस बारह दिनों के अंदर भी एक लाख पचास हज़ार बी सी एच कॉइन खरीद चुके हैं ये वेल्स, है ना, बहुत बड़ा नंबर है। और ये वेल्स वो वेल्स हैं जो एक लाख से लेके एक मिलियन बिटकॉइन कैश होल्ड करती हैं। सेकंड कॉइन आता है जिसके लिए वेल्स का काफ़ी ज़्यादा मूवमेंट हुआ और हमने डिस्कस किया है हर बार, वो है चेन लिंक। चेन लिंक को लेके भी काफ़ी ज़्यादा मूवमेंट हुए हैं और अभी एक रिसेंटली बड़ी पार्टनरशिप भी हुई है बैंकिंग ग्रुप्स के साथ, तो थोड़ा चेन लिंक पे भी फोकस कीजिएगा। और थर्ड नंबर का जो लास्ट कॉइन है वो है मेकर डाओ। एम के आर पिछले एक दो महीने में डबल हो चुका है, ऑलरेडी छः सौ सात सौ डॉलर की रेंज में इसका प्राइस था, लेकिन बहुत अच्छे हाई आ चुके हैं, तेरह सौ चौदह सौ डॉलर के लेवल आ चुके हैं, है ना। तो इस कॉइन को लेके भी वेल्स के ट्रांजैक्शंस अच्छे खासे हुए हैं, है ना। नेक्स्ट हम बात करेंगे क्रिप्टो डॉट कॉम की तरफ से कुछ अपडेट है। New shib bone L T C B C H और एटम एंड एक्सएलएम, ये बहुत सारे कॉइन्स हैं। अगर आप देखो shiba इनु है, बॉन है, Litecoin, Bitcoin Cash, Atom, Cosmos और XLM Stellar. Trading pair are are now available in the crypto dot com app. और trade shib bone L T C B C H Atom XLM किसके अगेंस्ट आप ट्रेड कर सकते हो? पी वाई यू एस डी जो पेपाल का स्टेबल कॉइन है। मतलब ट्रेडिंग अभी तक आप U S D T, U S D C के पेयर्स आप देखते थे, लेकिन अब क्योंकि P Y U S D भी एक स्टेबल कॉइन है, मार्केट में आया है, और क्रिप्टो डॉट कॉम अगर यूज़ करते हैं तो इसके अगेंस्ट भी आप जो है पी वाई यू एस डी में भी ट्रेड कर सकते हैं इन सभी पेयर्स के अंदर, है ना। तो न्यू ट्रेडिंग पेयर्स ऐड किए गए हैं पी वाई यू एस डी के साथ ये कुछ कॉइन्स के। नेक्स्ट हम बात करेंगे Elon Musk के बारे में। Elon Musk का कोई भी पोस्ट आता है तो उसका कनेक्शन अगर क्रिप्टो से जुड़ जाए, क्योंकि जुड़ भी जाता है, है ना, और एक भी वर्ड ऐसा आ गया जिसका कनेक्शन क्रिप्टो से जुड़ गया, किसी भी क्रिप्टो से जुड़ गया, तो फिर उसमें पंप भी देखने को मिलता है। तो लाइफ ऑफ अ गेमर एक पोस्ट यहाँ पे शेयर किया है और यहाँ पे क्या है कि लाइफ ऑफ अ गेमर, जिसके अंदर आप देखोगे कि गेमर की क्या लाइफ होती है। अब गेमर से क्या होता है, गेम फाई जो प्रोजेक्ट है मार्केट के अंदर उनका भी कनेक्शन जुड़ सकता है, है ना। जो गेमिंग प्रोजेक्ट्स हैं, जो गेमिंग क्रिप्टोज हैं, जो गेम फाई क्रिप्टोज हैं, है ना, बहुत सारी हैं गेम फाई। तो हो सकता है Elon Musk का ये ट्वीट, अभी तक तो कोई इम्पैक्ट नहीं है, लेकिन ट्वीट्स के ऊपर पूरा फोकस होना चाहिए। कोई भी ट्वीट किसी भी कैटेगरी के कॉइन से जुड़ सकता है, ये किसी भी पूरी कैटेगरी से जुड़ सकता है ना। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लेके ट्वीट आए, पोस्ट आए, अब गेमर को लेके आ रहे हैं तो गेम फाई प्रोजेक्ट भी हो सकता है थोड़ा आपको पंप करते हुए दिख जाए जल्दी, है ना। तो ये कुछ आ, पोस्ट शेयर किया है Elon Musk ने। नेक्स्ट हम बात करेंगे आई ओ टी ए कॉइन के बारे में। The Stardust protocol upgrade and fork of the I O T A network happen on Wednesday October fourth, यानी आज की डेट है किसकी अपग्रेड की, एक अपग्रेड होने वाला है आई ओ टी ए कॉइन का, आज हमको देखने को मिलने वाला है, ठीक है। तो तैयार रहिएगा। इस अपग्रेड, अपग्रेड का नाम है स्टारडस्ट अपग्रेड, है ना। तो जो भी आ, बाकी अपडेट रहेंगे वो नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, और आज की इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। किसी भी क्रिप्टो में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बहुत ज़रूरी होती है। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।